ठीक है।
तो डियर फ्रेंड्स, चलिए स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से electrical khajana पर। तो जस्ट माफ़ी चाहते हैं फ्रेंड्स, पिछला वीडियो बीच में कट हो गया था कुछ प्रॉब्लम की वजह से। तो चलिए वहीं से हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो हम पहुँचे थे टॉर्क ऑफ इंडक्शन मोटर पे। तो इंडक्शन मोटर का टॉर्क बताना था और भी बाकी बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले दोस्त, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, और ख़ासकर आप, अ, इलेक्ट्रिकल ब्रांच से पढ़ रहे हैं और AKTU से btech कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्त आगे अभी आप सभी का बहुत ही, अ, आप सभी से रिलेटेड हेल्पफुल वीडियो आने वाला है। जितने भी आपके सेमेस्टर एग्जाम लगे हुए हैं, आगे जो भी पेपर आपके बचे हुए हैं उन पर भी वीडियो बनेगा फ्रेंड्स। और भी आगे फ्रेंड्स जो आपके क्लासेस वगैरह चलने लगेंगी तो उससे इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड सारे महत्वपूर्ण टॉपिक वीडियो बनते रहेंगे। तो जैसा कि आपका रिक्वायरमेंट रहेगा उस हिसाब से वीडियो बनता रहेगा। तो फ्रेंड्स तुरंत ही चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम का लिंक है, तो आप लोग चाहें तो उस लिंक के माध्यम से हमसे टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलिए समझाते हैं टॉर्क ऑफ इंडक्शन मोटर का पूरा डेरिवेशन और इसका टॉर्क कितना आएगा, ठीक है। और आगे भी बहुत सारे टॉपिक पे बा-, बात करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स। और वीडियो लंबा होगा, लेकिन यह है कि सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी आपको। तो चलिए पिछले वीडियो में देखिए यहाँ पे पहुँचे थे। ये फ्रेंड्स हमारी पर्सनल नोट्स है, थोड़ा, अ, राइटिंग पुअर है, पर यह है कि कॉन्सेप्ट आपको समझा देंगे, तो उस हिसाब से थोड़ा आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा। तो देखिए हम पहुँचे थे यहाँ पे। अगर आप नए हैं और पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर पहले पिछला वीडियो देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पिछले वीडियो में हम यहाँ तक पहुँच गए थे पीआरसी पर। पीआरसी जहाँ पे है हमारा रोटर कॉपर लॉस, जिसको हम कहते हैं पीआरसी। तो पीआरसी बराबर three S E two naught S E two naught E two S R two, R, R two का होल स्क्वायर, इतना आ गया था हमारा। फिर इसके बाद चलिए इसके आगे चलते हैं हम। तो चलिए पीआरसी बराबर three S square E two naught का whole square R two upon R two का whole square plus S X two naught का होल स्क्वायर, इतना आ गया आप सभी का। और देखिए पीआरसी मतलब होता है rotor copper rotor power loss. तो देखिए रोटर पावर लॉस बराबर होता है slip into air gap power. Air gap power हम शो करते हैं पीजी से, जिसका पीजी की वैल्यू होता है two pi N S T upon sixty. तो देखिए यहाँ पे आप रखिए यस इंटू पी जी का यहाँ वैल्यू रखिए two pi N S upon T बराबर पी आर सी की वैल्यू, जैसा कि आपने यहाँ से निकाल चुका है। देखिए यहाँ पे हमने पी आर सी की वैल्यू निकाला है, ठीक। तो पी आर सी बराबर three S square E two naught whole square R two upon R two whole square plus S X two naught का होल स्क्वायर। तो टॉर्क बराबर आ जाएगा आप सभी का थ्री इंटू, मतलब इसको सॉल्व करेंगे। देखिए, टॉर्क आपको ये टी जो है ये, ये है टॉर्क, और टी बराबर अब ये सिक्सटी मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा, टू पाई एन एस यहाँ पे नीचे चला आएगा, तो थ्री इंटू ये सिक्सटी, सिक्सटी इंटू यहाँ पे देखिए एक एस इससे कट जाएगा, इस वाले एस से एक एस कट जाएगा, एक एस यहाँ पे शेष बचेगा, ठीक। तो S into E two naught whole square R two upon ये टू पाई एन एस यहाँ पे आ जाएगा नीचे, टू पाई एन एस अब कोष्टक में R two whole square plus X X two naught का होल स्क्वायर। तो टी बराबर three into sixty into S is two naught का whole square R two upon, मतलब सॉल्व करेंगे इतना आ जाएगा। कुल मिलाकर के यहाँ, यहाँ तक आप यहाँ चलिए हम समझा ही देते हैं। थ्री इंटू तीन सौ साठ into S E two naught whole square R two upon two pi N S कोष्टक में R two whole square plus X two naught का होल स्क्वायर, ठीक। तो चलिए आगे नीचे टी बराबर three by two pi N S जो होता है यहाँ पे, ये होता है आरपीएम में, आरपीएम रोटेशन पर मिनट, और इसको आपको निकालना होगा आरपीएस में, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्मॉल एन एस होगा, यहाँ पे यहाँ पे हम स्मॉल एन एस नहीं लिखे हैं, तो यहाँ पे स्मॉल एन एस होगा। और देखिए यहाँ पे जैसा कि हमने लिखा है एन स्मॉल एन एस बराबर एन एस अपान सिक्सटी हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे देखिए एन एस अपान सिक्सटी हो गया, और ये चीज़ें वही सेम है, S E two naught whole square R two upon R two whole square plus X X two naught का होल स्क्वायर, ठीक। फिर आगे देखिए आप यहाँ पे थ्री है, two pi N S upon sixty into S E two naught whole square upon R two square plus X X two naught का होल स्क्वायर, ठीक। तो यहाँ तक चीज़ें तो उम्मीद करते हैं सब चीज़ें समझ में आई होंगी। चलिए इसी सीक्वेंस हम आगे बढ़ते हैं। तो ये जो आपका पूरा चीज़ है ना, three by two pi N S upon sixty, ये पूरा हो जाता है के के बराबर, के मतलब कि कांस्टेंट यहाँ पे होता है। तो देखिए आगे देखिए टी बराबर K S E two naught whole square R two upon R two whole square plus S X two naught का होल स्क्वायर। तो ये देखिए आपका टॉर्क का फार्मूला निकल के आ गया। टॉर्क बराबर K S E two naught whole square R two upon R two whole square plus S X two naught का होल स्क्वायर, ठीक। जहाँ पे एस है स्लिप, ई टू not है रोटर का स्टार्टिंग मतलब कि ई एम एफ, और are to है रोटर का रेजिस्टेंस, और एक्स एक्स टू not है रोटर का रिएक्टेंस, ठीक। तो यहाँ पे देखिए एन एस जो है speed in R P S है, आर पी एस मतलब होता है रोटेशन पर सेकेंड। और देखिए यहाँ पे three by two pi N S मतलब होता है के, ठीक। तो ये आपका फार्मूला टॉर्क का देखिए निकल आया है। अगर हम यही बात करेंगे रिलेशन की थोड़ा बात कर लेते हैं कि स्टार्टिंग टॉर्क की वैल्यू कितनी होगी। तो जब स्टार्टिंग टॉर्क पूछेगा तो यहाँ पे एस बराबर आप वन रख दीजिए। एस बराबर स्टार्टिंग में जो स्लिप होता है वो वह वन होता है। चलिए बता देते हैं कैसे वन होता है। तो यहाँ पे देखिए स्लिप होता है क्या है एक्चुअली में, स्लिप बराबर होता है N S minus N R upon N S होता है, ठीक। स्टार्टिंग कंडीशन में होगा क्या फ्रेंड्स कि एन आर की वैल्यू जो होगी रोटेशन ऑफ रोटर, वो वैल्यू उसकी होगी शून्य, क्योंकि स्टार्टिंग में रोटर आपका रोटेट तो करेगा नहीं, इनिशियल कंडीशन में रोटेट स्थिर रहेगा, ठीक। तो उस समय जब आप स्लिप निकालेंगे तो N S minus zero upon N S बराबर ये वन हो जाएगा, ठीक। अब जब देखिए ये वन हो गया तो देखिए आपका एस बराबर वन हो गया और टॉर्क बराबर होता है क्या है, के एस ई टू not का whole square R two upon R two का whole square X X two naught का होल स्क्वायर, यही होता है आप सभी का। तो स्टार्टिंग में आप लोग जान रहे हैं, देखिए स्टार्टिंग में एस बराबर वन होता है तो टी बराबर कितना आ जाएगा, के ई टू not का whole square R two upon R two का whole square plus X X two naught का ये होल स्क्वायर। ये आपका टी स्टार्टिंग टॉर्क आ गया, ये स्टार्टिंग टॉर्क की ये वैल्यू है, ठीक।
तो चलिए इस टी स्टार्टिंग टॉर्क की वैल्यू है K E two naught whole square R two upon R two whole square plus S X two naught का होल स्क्वायर, ठीक। अब यही एक फार्मूला होता है टी फुल लोड का। तो चलिए टी फुल लोड का भी फार्मूला हम बता देते हैं, अरे सॉरी हाँ T full T max sorry T max का फार्मूला हम बता देते हैं। तो टी मैक्स बराबर होता है friends K by two E two naught का whole square upon X two naught, ये होता है टी मैक्स का फार्मूला, ठीक। और ये होता है टी स्टार्टिंग, जैसा कि हमने बताया के ई टू not का whole square R two upon R two whole square plus S X two naught का होल स्क्वायर, ये होता है टी स्टार्टिंग का, ठीक। तो आपको जब रिलेशन निकालना होगा टी मैक्स और टी स्टार्टिंग में, तो चलिए अपने नोट्स में बता देते हैं फटाफट, क्योंकि इसमें टाइम लग रहा है, ठीक। तो चलिए नोट्स के सहारे फटाफट बताने की कोशिश करते हैं ताकि आपका कम समय में ज़्यादा काम हो जाए। और एक बात और कहेंगे फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि दोस्त चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो मोटिवेट रह पाएंगे और आप सबके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे हमेशा। तो ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने नोट्स के सहारे। तो देखिए टी फुल लोड और टी मैक्स का जो रिलेशन आएगा वो आएगा two S into S M by S square plus S M का होल स्क्वायर। यहाँ पे टी एफ एल है full load torque, T max है मैक्सिमम टॉर्क, एस है full load slip, S M है the slip at which maximum torque torque will occurs. S M मतलब वो है वो वह स्लिप है जिस पर कि इंडक्शन मोटर का मैक्सिमम टॉर्क प्राप्त हो जाता है, ठीक, उसी स्लिप को कहते हैं एस एम, ठीक। तो ये आपका रिलेशन हम बता दे रहे हैं फटाफट। देखिए फ्रेंड्स इसका डेरिवेशन है और बहुत थोड़ा बड़ा है, अगर उसको बताने लगेंगे तो बहुत ज़्यादा समय चला जाएगा। और तो चीज़ें करनी क्या है, हमें जल्दी से जल्दी में आप सभी का ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर करनी है, जो आपके एग्जाम में semester एग्जाम में आप लोग लिख दें थोड़ा इफेक्टिव हो, ताकि एग्जाम के ऊपर प्रभाव पड़े, ठीक है। तो इन सब जो फार्मूले हम बता रहे हैं, अगर आप इन्हें याद कर लेते हैं और डायरेक्ट एग्जाम में लिख देते हैं तो चीज़ें आप बहुत अच्छा नंबर पा जाएंगे। इससे एग्जामिनर के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, जो आपको अच्छा नंबर दे देगा, ठीक। बाकी फ्रेंड्स आगे हम इसको अच्छे से पढ़ाएंगे, आपके semester एग्जाम हो जाएंगे तो आप अगर कमेंट करेंगे आपको चाहिए इस सब पे वीडियो, तो बड़े डिटेल्स में एकदम अच्छे से समझाएंगे विदाउट नोट्स के द्वारा, ठीक है। एकदम बढ़िया से डेरिवेशन करके कायदे को मतलब समझाएंगे, ठीक है, अपने व्हाइट बोर्ड के माध्यम से समझाएंगे। तो चलिए यहाँ पे देख ले फटाफट। अगर आप एस की वैल्यू वन रख देंगे तो आपकी जो टी फुल लोड थी, यहाँ पे जो टी फुल लोड थी फ्रेंड्स, वो हो जाएगी टी स्टार्टिंग, ठीक, टी स्टार्टिंग हो जाएगी। और आप उस फार्मूले में रखिए वन, तो आपका देखिए ये आ जाएगा two S M upon one plus S M का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग two S into S M upon S square plus S M का होल स्क्वायर है। तो आप अगर एस की वैल्यू वन रख देंगे तो आपका देखिए ये फार्मूला बन जाएगा T starting upon T max बराबर two S M upon one plus S M का होल स्क्वायर, ठीक। अब देखिए ये आपका एक्सप्रेशन नंबर इसमें खैर हमारा नोट्स है तो हम पीछे अभी डेरिवेशन किए हैं तो हम आपको डायरेक्ट उठा के यहाँ पे बता रहे हैं। तो आप इसको मानिए एक्सप्रेशन नंबर वन, इसको मानिए एक्सप्रेशन नंबर टू। तो इसको इसको जो आपस में डिवाइड करेंगे तो आपका जो देखिए कट क्या आएगा, T starting upon T F L बराबर S square plus S M का whole square by S S S क्या है, स्लिप है, ठीक, वन प्लस एस एम का होल स्क्वायर। तो ये तीन फार्मूले थोड़ा मस्ट है, इन्हें आप याद करिएगा। अगर आ जाए आ जाएगा टॉर्क का डेरिवेशन वगैरह तो टॉर्क डेरिवेशन के बाद अगर आप ये डायरेक्ट भी चीज़ें लिख देते हैं तो बढ़िया है, आपके नंबर अच्छे आएंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम आपका टेस्ट भी बताएंगे, ओपन सर्किट टेस्ट और शॉर्ट सर्किट टेस्ट, क्योंकि वो आपके सिलेबस में है और एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, ठीक है। और उसको भी बताएंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताएंगे, ठीक, टॉर्क और स्पीड के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताएंगे, और थोड़ा ये भी बताएंगे कि आप जो लोड बढ़ाते हैं तो उसके ऊपर क्या इफेक्ट आता है, तो ये सारी चीज़ें बताएंगे। तो वीडियो में बने रहिए आप लोग। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये देखिए आपके सबके सामने ग्राफ आ गया है, टॉर्क और स्पीड के बीच में ये ग्राफ है। इधर देखिए टॉर्क है, यहाँ पे देखिए स्पीड है, ठीक। अब चलिए आप सबको समझाते हैं कि टॉर्क स्पीड का ग्राफ जो है उस पर अगर हम लोड बढ़ाते हो तो क्या इफेक्ट आता है। तो देखिए जब हमारा R O R two load है, are to load है, तो हमारा देखिए टॉर्क कुछ इस प्रकार गया है, और जो हमारा स्टार्टिंग टॉर्क है वो इतना है, ठीक, इतना है, ठीक। अगर हम यही R two dash, R two dash मतलब ये है कि हम पहले जो are to अगर दस ओम है, are to dash का मतलब है बारह ओम या पंद्रह ओम, मतलब कि हम are to dash मतलब है बड़ा, are to से बड़ा है R two dash, R two dash से बड़ा है are to double dash, फिर ट्रिपल डैश, फिर ऐसे ऐसे हम बड़ा किए हैं, ठीक। तो जैसे जैसे हम लोड बढ़ाएंगे, ये कर्व आप दो देख रहे हैं, इधर इधर लेफ्ट साइड शिफ्ट हो रहा है और इसका जो स्टार्टिंग टॉर्क की वैल्यू है वो बढ़ती जा रही है, ठीक। तो इसका ये ग्राफ हो गया। अब चलिए बता देते हैं, यहाँ पे थोड़ा देख लीजिए आप लोग, जहाँ यहाँ पे है R two dash, R two जो फर्स्ट है, are to second इससे भी बड़ा है, are to third इससे भी बड़ा है, सबसे बड़ा are to third है, सॉरी are to fourth है सबसे बड़ा। और यहाँ पे देखिए इधर इधर जब आप लोग बढ़ते हैं तो स्लिप की वैल्यू बढ़ती है, और इधर जब बढ़ेंगे तो आपकी स्पीड की वैल्यू बढ़ेगी। तो इसका मतलब होता क्या है एक्चुअल में कि अगर हम लोड बढ़ा रहे हैं, अगर मतलब हम are to थी पहले, अगर हम फिर उसके बाद लोड बढ़ा दिए are to कर दिए, फिर लोड बढ़ा दिए मतलब are to double dash कर दिए, लोड हम बढ़ा रहे हैं। और ये देखिए टी मैक्स है, टी मैक्स, तो हमारा टी मैक्स किधर शिफ्ट हो रहा है, वो इधर शिफ्ट हो रहा है, मतलब लेफ्ट साइड। देखिए पहले कि कहाँ था टी मैक्स, यहाँ पे था, अगर हम लोड बढ़ा दिए तो टी मैक्स देखिए हमारा यहाँ पे हो गया, अगर और लोड हम बढ़ा दिए तो टी मैक्स हमारा यहाँ पे हो गया। तो कहने मतलब अगर लोड हम बढ़ा रहे हैं तो टी मैक्स जो है हमारा लेफ्ट साइड शिफ्ट हो रहा है। लेफ्ट साइड के शिफ्ट होने का मतलब यह है कि जो हमारा टी मैक्स आज हमारा ये देखिए इधर हमारा स्पीड है, इधर पंद्रह सौ है, चौदह सौ, बारह सौ, ग्यारह सौ, एक हज़ार, कहने का मतलब है इधर सिंक्रोनस स्पीड रहता है, इधर एन आर बराबर जीरो रहता है, ठीक। तो इधर इधर बढ़ेंगे तो स्पीड बढ़ेगा, अगर यही चीज़ हम इधर आएंगे स्पीड, स्पीड के केस में तो हमारा स्पीड इधर घटेगा। अब यही हम बात कर लेते हैं स्लिप, तो स्लिप इधर बढ़ेंगे तो घटेगा, इधर बढ़, बढ़, बढ़ेंगे तो ये बढ़ेगा। इधर देखिए स्लिप जीरो से वन हो रहा है और यहाँ से देखिए स्पीड होगा जी पंद्रह सौ से जीरो हो रहा है, ठीक। इस बात को आप ध्यान दीजिएगा। तो देखिए लोड हम बढ़ा रहे हैं तो हमारा जो मैक्सिमम टॉर्क है वो देखिए इधर बढ़ रहा है लेफ्ट साइड, तो यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, पहले देखिए चौदह सौ के नियर अबाउट हमारा टी मैक्स प्राप्त हो रहा था, लेकिन हमने लोड बढ़ा दिया तो हमारा जो टी मैक्स है वो समथिंग ग्यारह सौ पे प्राप्त होने लगा। तो इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, इसका मतलब बस यही है कि इंडक्शन मोटर का जो हम लोड बढ़ाते हैं, उसका रेजिस्टेंस हम बढ़ाते हैं, उससे जो लोड कनेक्ट है तो होता क्या है कि वो कम स्पीड पे ही मैक्सिमम टॉर्क अपना दे देता है, ठीक। रोटर के कम स्पीड पे ही अपना मैक्सिमम टॉर्क दे देता है। जैसा कि हम देख रहे हैं पहले जब हमारा are to था तो ये पंद्रह सौ था, मतलब नियर अबाउट चौदह सौ पे अब मैक्सिमम टॉर्क दे रहा था, लेकिन हमने जब लोड बढ़ा दिया R two R two dash कर दिया तो टी मैक्स देखिए हमारा पहले ही मिल गया, मतलब कम स्पीड पे ही मिल गया, ठीक। और इस कंडीशन में होता क्या है, स्लिप वैल्यू आपकी घटती है, ठीक। तो इस बात को याद रखिएगा, ये आपका कर्व हो गया टॉर्क और स्पीड या फिर बोले तो स्लिप कैरेक्टरिस्टिक हो गया। तो ये सबसे मेन मोटा बात है, सीधा सीधा जो एकदम मेन बात है आपको लिखना है एग्जाम में कि जब आप लोड बढ़ाएंगे, मतलब आप लोड बढ़ाएंगे तो टी मैक्स के मान में कोई चेंजिंग, न्यूमेरिकली मान में टी मैक्सिमम के न्यूमेरिकली मान में कोई चेंजिंग नहीं आता। बस अंतर ये होता है कि जब आप लोड बढ़ाएंगे तो टी मैक्स जो होगा वो पहले से कम स्पीड पे ही प्राप्त हो जाएगा। अगर पहले पंद्रह सौ पर प्राप्त हो रहा था, अगर हमने लोड बढ़ा दिया तो वो तेरह सौ या बारह सौ पे ही टी मैक्स प्राप्त हो जाएगा, ठीक। तो आपको ये कहना है। और आपका स्टार्टिंग टॉर्क की वैल्यू, अ, लोड के बढ़ाने पर बढ़ जाती है, जैसा कि पहले इतना था, अगर हमने लोड को बढ़ा दिया तो ये देखिए यहाँ पे जो ये है, ये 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 स्टार्टिंग टॉर्क को शो करता है, ठीक। तो यहाँ पे पहले स्टार्टिंग टॉर्क हमारा ये था, हम लोड बढ़ा दिए तो ये हो गया, फिर ये हो गया, फिर ये हो गया, ठीक। तो मतलब कि है लोड बढ़ाने पर जो मैक्सिमम टॉर्क है वो कम स्पीड पे ही मिल जाता है और लोड बढ़ाने पर हमारा स्टार्टिंग टॉर्क भी बढ़ जाता है और स्लिप की वैल्यू घट जाती है, ठीक। तो वही सारी चीज़ें लिखी हुई है। ये स्लिप है, स्लिप वन जो एस एम वन है ये सबसे कम है, एस एम टू मतलब ये एस एम एम हम इसलिए लगाए, इसका मतलब है यह वह स्लिप है जिस पर कि हमारा मैक्सिमम, अ, टॉर्क प्राप्त हो जाता है, ठीक। तो एस एम थ्री है, एस एम फोर है, ऐसे ही, अ, ऐसे ही देखिए एन आर वन जो, जो है सबसे ज़्यादा है, जैसे कि एन आर वन ये है, ठीक, और एन आर टू मतलब ये है, ठीक। अ, तो ऐसे ऐसे ही एन आर फोर मतलब ये है, तो ये सबसे कम है, ठीक। ये हो गया फ्रेंड्स आप सभी का टॉर्क और टॉर्क और स्पीड कैरेक्टरिस्टिक हो गया। अब चलिए हम चलते हैं टेस्ट की तरफ, ठीक। तो हमने जो भी आपके सिलेबस में थे, यहाँ पे देखिए ये था यहाँ पर आपका सिलेबस, जो फर्स्ट यूनिट का सिलेबस था, हमने पहले दिखा दिया था। हमने कंस्ट्रक्शनल फीचर्स पहले वाले अपने पार्ट में बता दिया था, वो बीच में फ्रेंड्स वीडियो कट गया कट गया था। अगर आप नए आ, मतलब स्टूडेंट हैं, अभी अभी यही पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो इससे पहले एक वीडियो और बनाया, वो बीच में कट गया था, इस वजह से हमें ये दूसरा वीडियो बनाना पड़ा है। तो हमने उसमें कंस्ट्रक्शन फीचर्स बताया है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताया है, इसके प्रिंसिपल ऑपरेशंस के बारे में बताया है, ठीक। अब ये नहीं बताए हैं, फेजर डायग्राम नहीं बताए हैं, इक्विवेलेंट सर्किट भी हम नहीं बताए हैं।
और देखिए ये हम बता दिए, सॉरी हाँ ये टॉर्क स्पीड कैरेक्टरिस्टिक्स बता दिए हैं। अब देखिए हम बताने वाले हैं no load and block rotor test and efficiency के बारे में, ठीक। तो इतना चीज़ें बताने की कोशिश करेंगे। इसके बाद अभी और भी पार्ट में वीडियो आएंगी, जैसे अभी आपका ये, ये यूनिट थर्ड है, बाकी अभी यूनिट फोर और यूनिट फाइव का भी वीडियो आएगा, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आपका no load block rotor test के बारे में और इसकी एफिशिएंसी के बारे में, ठीक। टेस्ट से पहले फ्रेंड्स हम इसको एक बार क्लियर कर लेते हैं, इसको भी दिखा देते हैं आप सभी को। इक्विवेलेंट सर्किट, इक्विवेलेंट सर्किट बता देते हैं, थ्री फेज इंडक्शन मोटर के इक्विवेलेंट सर्किट होता है कैसे है, ठीक। तो चलिए एक बार फटाफट उसको भी आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए equivalent circuit of induction motor, तो ये आपका देखिए इंडक्शन मोटर है, देखिए इंडक्शन मोटर है। तो इसका जो आई नॉट होता है, नो लोड करंट होता है, वो फुल लोड करंट का 25 से लेकर के 40% होता है, 25% टू 40% of the rated full load current, ठीक। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिए, डायग्राम को याद रखिएगा। अब आगे बात कर लेते हैं stator equivalent circuit on per phase basis. तो यही, यही बताना था हमें, ये आपके सिलेबस में है, शायद आपके एग्जाम में आ भी सकता है 10 नंबर में, तो इसको आप लोग देख लीजिए। तो देखिए ये सर्किट आप सबके सामने आ गया, यही सर्किट आपको एग्जाम में बनाना है। ये देखिए स्टेटर का रेजिस्टेंस है, स्टेटर का रिएक्टेंस है, और यहाँ पे देखिए स्टेटर का ईएमएफ है ई वन, और ये मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस है और मैग्नेटाइजिंग रेजिस्टेंस है, ठीक। I W, I mu, I naught supply voltage है। तो एट नो लोड की कंडीशन का ये सर्किट है, ठीक। यहाँ पे जो वी वन है stator input per phase voltage है। और आगे देखिए यही, यही सर्किट सेम है। और ये जो इसका आई नॉट ये होगा, आई नॉट जो बताया नो लोड करंट, ये रेटेड फुल लोड करंट का 25 से लेकर के 40% होगा, इसको आप लोग याद रखिएगा। और आगे देखिए यहाँ पे थोड़ा नोट्स टाइप का हम लिख दिए हैं। रनिंग कंडीशन में या फिर वर्किंग कंडीशन में ऑन फुल लोड जो टॉर्क होता है वो स्लिप के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, लेकिन स्टार्टिंग कंडीशन में क्या होता है, टॉर्क जो होता है वो वन बाई एस मतलब स्लिप के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक। अगर कहीं कुछ ना कहीं ये आ, कम, कम मतलब कि आप सभी के काम का नहीं है, एक कंपटीशन लेवल का मतलब चीज़ है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग ना भी देखें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे हो गया, मतलब मेरा ये फंडा मतलब मेन पर्पस था अभी आप सभी को सर्किट दिखाना नॉर्मल सा। ये सर्किट है, आप इस सर्किट को याद रखिएगा एग्जाम में बनाने, अगर पूछे बाई चांस, चाहे जो दो नंबर में, चाहे दस नंबर में, फिर चाहे पाँच नंबर में, तो आप लोग इसको बना दीजिएगा, ठीक। अब चलिए हम टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए आप सबके सामने आ गया है टेस्टिंग ऑफ इंडक्शन मोटर। तो इंडक्शन मोटर का टेस्टिंग टू टाइप्स का होता है, एक होता है नो लोड टेस्ट, एक होता है ब्लॉक रोटर टेस्ट। ये टेस्ट उसी सेम उसी जैसा इसे कि ट्रांसफार्मर में टेस्टिंग होता है, नो लोड टेस्ट और ब्लॉक रोटर टेस्ट सेम उसी जैसा है। तो आपके सिलेबस में नो लोड टेस्ट नहीं दिया है, आपके सिलेबस में ओनली ब्लॉक रोटर टेस्ट दिया है, ठीक। देखिए यहाँ पे हम सिलेबस लिख रखे हैं आप सभी का, देखिए sorry sorry no load test भी दिया है। तो no load test block rotor test दोनों बताना है आप सभी को, एफिशिएंसी भी बताना है। देखिए ये सारी चीज़ें हमने बता चुके हैं पहले अपने आ, पहले वाली वीडियो में, और इसमें भी कुछ चीज़ें बता दी है। तो चलिए अब नो लोड टेस्ट और ब्लॉक रोटर टेस्ट दोनों हम बताते हैं, ठीक है। सॉरी माफ़ करिएगा, थोड़ा ध्यान नहीं दिए, इसलिए हम सिलेबस लिख भी लिए हैं ताकि कोई चीज़ें छूटने ना पाए, मैक्सिमम हो जाए।
तो देखिए टेस्टिंग ऑफ इंडक्शन मोटर, तो पहला है जो आप सभी का नो लोड टेस्ट है, और दूसरा है ब्लॉक रोटर टेस्ट, ठीक। तो नो लोड टेस्ट देख लेते हैं। तो इक्विवेलेंट सर्किट देखिए यहाँ पे है, equivalent circuit of induction motor refer to stator side. जैसा कि आप ट्रांसफार्मर में पढ़े होंगे, आप ट्रांसफार्मर से जैसे रेफर करते हैं सेकेंडरी साइड के सारे पैरामीटर्स को रेफर्स करते हैं primary side, primary side same इसमें भी रोटर्स के जो रोटर्स है एक प्रकार से वो सेकेंडरी साइड समझिए, और जो आपका स्टेटर्स है उसको प्राइमरी साइड समझिए, ठीक। तो रोटर साइड का जो सारे पैरामीटर्स है उसको रेफर करना है स्टेटर साइड, ठीक। आ, तो एक बार और बता देते हैं, एक बार मोटा मोटा चीज़, जो नो लोड टेस्ट है, नो लोड टेस्ट के द्वारा हम आयरन लॉसेस ज्ञात करते हैं, ठीक, आयरन लॉसेस, ठीक। और जो ब्लॉक रोटर टेस्ट है इसमें हम कॉपर मोटर के पूरा कॉपर लॉसेस ज्ञात करते हैं, ठीक। तो चलिए आगे अब कैसे ज्ञात करते हैं ये चीज़ें आप लोग देखिए। यहाँ पे देखिए स्टेटर का रेजिस्टेंस है, स्टेटर का रिएक्टेंस है, यहाँ पे R C X M E one बराबर ई टू डैश हो जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं जब आप ट्रांसफ़र करते हैं, ट्रांसफार्मर में भी आप पढ़े होंगे, जब रेजिस्टेंस एक्स टू रिएक्टेंस वगैरह सब ट्रांसफ़र कर, करते हैं तो यहाँ पे डैश लग जाता है। इसकी जो वैल्यू होती है वो R two by K square या फिर R two into K square करके ऐसे रहता है। तो वहाँ पे वही ये चीज़ है। और यहाँ पे देखिए इसके लोड को भी ट्रांसफ़र किए, तो लोड को जब ट्रांसफ़र करेंगे तो R two dash one by S upon S आएगा। तो देखिए एस बराबर होता है N S minus N R upon N S. तो at no load condition N R बराबर एन एस हो जाएगा, स्लिप वैल्यू फ्रेंड्स जीरो हो जाएगी, ठीक। तो are to dash बराबर one minus S upon S हो जाएगा, मतलब कि इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक। तो नो लोड, अब देखिए यहाँ पे नो लोड टेस्ट है ना, तो नो लोड टेस्ट में होगा क्या कि एन आर की जो वैल्यू होगी, जब कोई लोड ही नहीं है यार तो आप टॉर्क लगाओगे तो बहुत तेज़ रो, रोटेट करेगा, मतलब वो सिंक्रोनस स्पीड पर रन करेगा। तो एन आर की वैल्यू जो होगी वो एन एस के बराबर हो जाएगी। उस कंडीशन में आप जब स्लिप यहाँ से निकालेंगे तो स्लिप बराबर जीरो हो जाएगी। जब स्लिप बराबर जीरो हो जाएगी तो जो आपका ये देखिए मैं लोड है, तो लोड में one minus S upon S है, यहाँ पर आप एस रखेंगे तो यहाँ पर देखिए R two dash one minus zero upon zero रखेंगे तो आपका ये इनफाइनाइट आ जाएगा। जब कहीं इनफाइनाइट रेजिस्टेंस आ जाए तो उसका मतलब होता है क्या है, उसका मतलब होता है ओपन सर्किट। तो ये प्रकार से ओपन सर्किट हो गया। अभी देखिए इस सर्किट को हम ओपन कर देंगे यहाँ पे, ठीक। तो देखिए यहाँ पे ऑन पर फेज बेसिस पे है, तो यहाँ पे हमने लगा दिया है पावर, पावर को मापने के लिए वाट मीटर्स, यहाँ पे ए मीटर्स लगा दिया है, ठीक। और यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज दी है R one X one R C X M R two dash X two dash. जैसा कि हमने बताया था हमारा मैकेनिकल पावर जो लोड है वो इनफाइनाइट हो गया, मतलब ओपन सर्किट की तरह अब ये बिहेव करेगा, ठीक। तो आगे इसी सीक्वेंस आप लोग देखते रहिए। हम आप सभी का जो इसमें ओपन सर्किट है, ओपन सर्किट टेस्ट है, तो इसमें या फिर नो, इसको आप ओपन सर्किट टेस्ट या फिर नो लोड टेस्ट बोलिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो इसमें हमारा मेन पर्पस था आयरन लॉसेस ज्ञात करना, इसमें हम एडी करंट लॉसेस, हिस्टेरिसिस लॉसेस भी ज्ञात करेंगे। तो बस आप लोग फटाफट देखते रहिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, लास्ट में सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक। तो रीडिंग ऑफ ए मीटर क्या है, जो रीडिंग ऑफ ए मीटर है वो आई नॉट है।
और पी नॉट जो है देखिए ये पी नॉट, ये ये पी नॉट, आई नॉट ये है, पी नॉट ये है, ठीक। तो जो पी पी नॉट है रीडिंग ऑफ वाट मीटर्स है, और पी नॉट इसी को कह सकते हैं नो लोड लॉस है, ठीक। इस, इसी के बीच में जो इसमें जो पी नॉट मेजर करेगा, ये जो पी नॉट मेजर करेगा इसी में होगा आपका कोर लॉस ऑफ स्टेटर होगा, कोर लॉस ऑफ रोटर होगा, और विंडेज एंड फ्रिक्शन लॉस भी इसी में इंक्लूड होगा, ठीक। ये सारे लॉसेस को बताएगा। नो लोड है तो लोड तो कोई पावर लेगा नहीं, जो भी पावर लॉसेस होगा वो आपका कोर में होगा, कोर लॉसेस में जाएगा, रोटर के कोर लॉसेस में जाएगा, स्टेटर के कोर लॉसेस में जाएगा, विंडेज में जाएगा, कुछ फ्रिक्शंस में जाएगा, ठीक। कहीं और जाना तो है नहीं, तो यही नाप देगा ये। तो देखिए आप सभी, तो पी नॉट में हो गया core loss of stator, core loss of rotor और विंडेज एंड फ्रिक्शंस लॉस। तो आपका मेन टारगेट जो है वो पी नॉट को ज्ञात करना है। अगर पी नॉट आ गया तो ये सभी चीज़ें ज्ञात हो जाएंगी, ठीक। तो पी नॉट बराबर होता है V one I naught cos phi naught, whereas I naught बराबर no load current, V one बराबर होता है रेटेड स्टेटर इनपुट वोल्टेज, और कॉस फाई नॉट होता है नो लोड पावर फैक्टर, ठीक। आगे देखिए साइन फाई नॉट आपको ज्ञात करना है। अगर कॉस फाई नॉट आपको ज्ञात है तो साइन फाई नॉट आप ज्ञात कर सकते हैं फार्मूले से। आ, किस फार्मूले से ज्ञात करेंगे आपको पता होगा, cos cos square theta plus sine square theta बराबर वन होता है। तो कॉस थीटा अगर आपको पता है तो साइन थीटा भी आपको पता हो जाएगा। जब ये चीज़ें दोनों पता हो जाएंगी तो मैग्नेटाइजिंग करंट और कोर लॉस करंट ये भी पता हो जाएगा, क्योंकि मैग्नेटाइजिंग करंट जो होता है आई म्यू जिसको हम शो करते हैं, आई म्यू बराबर होता है I naught sine phi naught, और I W होता है कोर लॉस करंट जो होता है I naught cos phi naught होता है, ठीक। तो ये दोनों भी आपकी चीज़ें ज्ञात हो जाएंगी। इसके बाद बचेगा क्या, आर सी और एक्स एम भी ज्ञात हो जाएगा, क्योंकि अप्लाइड जो वोल्टेज रहेगा वो तो सेम रहेगा, क्योंकि यही अप्लाइड वोल्टेज, देखिए ये अप्लाइड वोल्टेज इसके क्रॉस लगेगा, यही इसके क्रॉस लगेगा, ठीक। तो आ, करंट इस इसमें जो करंट जा रही है वो वो हमने ज्ञात कर लिया आई म्यू, और इसमें भी जो सॉरी इसमें I W जा रही थी, इसमें जा रही थी आई म्यू, यहाँ पे जा रही थी आई नॉट. तो हमने ये सारी चीज़ें ज्ञात कर रखा है। तो यहाँ पे आप निकाल लेंगे आर सी बराबर वी बटे I W, x M बराबर वी बटे आई म्यू से, ठीक। तो चलिए आपका नो लोड टेस्ट हो गया। नो लोड टेस्ट हमारा टारगेट था आयरन लॉस ज्ञात करना, जिसके अंतर्गत eddy current losses, hysteresis losses थे। तो उसके अंतर्गत जो आपका आ रहा था वो कोर लॉसेस आ रहा था, स्टेटर का कोर लॉसेस और रोटर का कोर लॉसेस, और कुछ लॉसेस उसमें हो रहे थे विंडेज एंड फ्रिक्शंस में। तो वो हमारी चीज़ें ज्ञात हो गई, कैसे ज्ञात करना है आपको बता दिए। अब हम बात करते हैं ब्लॉक रोटर टेस्ट की, ठीक। तो देखिए आप सबके सामने ब्लॉक रोटर टेस्ट आ गया है। तो ये आपका इंडक्शन मोटर है। तो ब्लॉक रोटर टेस्ट का मतलब ये है कि इसके जो हम रोटर को हम ब्लॉक कर देंगे, एक्सटर्नल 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 जो इसका शाफ्ट होगा, प्राइम मूवर का सॉरी शाफ्ट जो होगा उसको हम ब्लॉक कर देंगे, मतलब कहीं से पकड़ लेंगे, कुछ भी कर देंगे, मतलब घूमने नहीं देंगे, ठीक। जब हम घूमने नहीं देंगे तो इसका मतलब क्या है कि एन एन आर की वैल्यू जीरो कर देंगे, ठीक। जब एन आर की वैल्यू जीरो कर देंगे तो हमारे स्लिप की वैल्यू क्या हो जाएगी, स्लिप वैल्यू हो जाएगी वन, क्योंकि स्लिप बराबर होता है N R N S minus N R upon N S. तो एन आर बराबर जीरो तो N S upon N S बराबर वन हो जाएगा, ठीक।
तो देखिए जब आपका एन एस बराबर वन हो गया तो ये किस तरह बिहेव करेगा, ये एक प्रकार से शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, क्योंकि एन एस की वैल्यू अगर आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एस बराबर अगर वन रखेंगे मैकेनिकल लोड की जगह पे तो जीरो हो जाएगा, zero into R two dash upon G S. तो ये सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक। तो यहाँ देखिए हमने लिख रखा है this resistance will get short circuit, क्योंकि ये जीरो ओम है, ठीक। यहाँ देखिए हमने लिखा है जीरो ओम, तो कहीं कहीं भी जीरो ओम आता है उसका मतलब ही होता है शॉर्ट सर्किट, ठीक। तो देखिए ये एक प्रकार से शॉर्ट होगा, अभी हम इसको हटा करके पूरा शॉर्ट कर देंगे। जबकि नो लोड में ओपन, ओपन टेस्ट मालूम क्या हो रहा था, ये इनफाइनाइट रेजिस्टेंस आ जा रहा था, इसकी वैल्यू हम यहाँ पे ओपन कर देते, लेकिन इसमें क्या होगा ब्लॉक रोटर टेस्ट में इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी, तो मतलब ये शॉर्ट हो जाएगा, ठीक। तो ये देखिए इसका इक्विवेलेंट सर्किट है, R one X one R two dash X two dash E one बराबर ई टू डैश, ठीक। तो when slip बराबर one then mechanical equivalent load R two dash one minus S upon S बराबर जीरो हो गया। तो ये देखिए हमने इसको शॉर्ट सर्किट कर दिया है। आई I S C बराबर I R one X one R two dash X two dash, और ये देखिए शॉर्ट सर्किट कर दिए। तो देखिए आगे, this test is similar to the short circuit test of the transformer. यह टेस्ट मिलता जुलता है आपके ट्रांसफार्मर के शॉर्ट सर्किट टेस्ट से, ठीक। तो इसमें हमें क्या ज्ञात करना है फ्रेंड्स, इसमें आपको फुल लोड कॉपर लॉसेस ज्ञात करना होता है, ठीक। तो देखिए if the during block rotor test rated voltage is supplied then the motor will burn out, ठीक। आगे देखिए, it means that the block rotor test is carried out at reduced voltage normally. देखिए अगर हम ब्लॉक रोटर टेस्ट को अगर हम रेटेड वोल्टेज देते हैं तो हमारा रोटर जो है वो जल जाएगा, इसीलिए इसको रेटेड वोल्टेज नहीं दिया जाता इस टेस्टिंग के लिए। इसमें एक रिड्यूस वोल्टेज नॉर्मली दिया जाता है ताकि आपका चेकिंग हो सके और टेस्ट रोटर का टेस्ट हो सके, वो जले ना, ठीक। तो देखिए normally the reduce voltage is ten to fifteen percent of the rated voltage होगा। तो जो आप रेटेड वोल्टेज देंगे इसको मेजर करने के लिए, उसकी जो वैल्यू होगी दस से पंद्रह परसेंट होगा अपने रेटेड फुल लोड वोल्टेज का, ठीक। तो देखिए ऑटो ट्रांसफार्मर है, यहाँ पे ऑटो ट्रांसफार्मर इस वजह से लगाते हैं क्योंकि हमें रेटेड वोल्टेज से रिड्यूस करके देना है, इस, इसके लिए हमें यहाँ पे ऑटो ट्रांसफार्मर लगाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखिए ए मीटर एक कनेक्ट कर देंगे, एक, एक वाट मीटर कनेक्ट कर देंगे। जैसा कि आप वाट मीटर जानते हैं ये पोटेंशियल कॉइल होता है, ये करंट कॉइल होता है। उसके बाद आगे है R naught one, R naught one का मतलब है आर वन रोटर का रेजिस्टेंस प्लस आप जो रेफर किए हैं स्टेटर साइड, रोटर से स्टेटर साइड, वो are to dash है, तो वो दोनों मिला करके आर आर नॉट वन कर दिए। ऐसे ही सेम इंडक्टिव रिएक्टेंस के लिए भी कर दिए, एक्स नॉट वन बराबर X one plus X two naught X two dash, ठीक। और ये देखिए हमारा शॉर्ट सर्किट हो गया था, इसको हम शॉर्ट सर्किट कर दिए। तो आगे देखिए आप आराम से, तो P S C is the reading of watt meter, V बराबर reading of the volt meter that is reduced voltage, I F L बराबर I S C reading of ammeter, P S C बराबर V I S C cos phi S C, cos phi S C होता है पी एस सी। यहाँ से देखिए पी एस सी मतलब है यह है reading of the watt meter है पी एस सी, ठीक। यही पी एस सी जो है आपका फुल लोड कॉपर, जो जो इसकी P S P S C की वैल्यू आएगी यही आप आपकी फुल लोड कॉपर लॉस की वैल्यू आएगी, ठीक। क्योंकि इस कंडी फुल लोड कॉपर लॉस का क्यों रहे हैं, क्योंकि जब ये शॉर्ट सर्किट हो गया तो उस कंडीशन में करंट फूल जाएगा, मतलब पूरा पूरा करंट जाएगा। जब पूरा पूरा करंट जाएगा तो साफ साफ है जो भी लॉसेस होगा आई स्क्वायर आर के कारण होगा और वही लॉसेस से मेजर करेगा आपका वाट मीटर जो हम कनेक्ट कर रहे हैं सर्किट में, ठीक। तो यही पी एस सी जो आ जाएगी वही आपकी फुल लोड कॉपर लॉस का हो जाएगा। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे power factor cos phi S C बराबर P S C upon V into I S C. P S C बराबर जो पी हम देखो बताया ना अभी, जो पी एस सी होता है ये है I S C square R naught one है, क्योंकि यही फुल लोड कॉपर लॉस है। ये जो पी एस सी होगी यही होगी, यही, तो इसलिए हम इसको इक्वल कर दिए हैं are not one बराबर P S C upon I S C का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिए हमने फुल लोड कॉपर लॉसेस निकाल लिया। फुल लोड कॉपर लॉसेस निकलेगा कैसे, क्योंकि जब हम ब्लॉक रोटर टेस्ट करेंगे तो हमारा जो लोड है वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, और जो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो इसमें से बहुत सारा करंट जाएगा और जो भी लॉसेस होगा वो आई स्क्वायर आर के कारण होगा। आई स्क्वायर आर के कारण हो रहा है इसलिए हम उसको फुल लोड कॉपर लॉस कहेंगे। तो वो जो पावर मेजर करेगा तो वो पूरा फुल लोड कॉपर लॉस होगा। यही पी एस सी बराबर होता है I S C का होल स्क्वायर are not one होगा। तो यहाँ से हम are not one का भी मान फाइंड कर सकते हैं। बाकी कॉप पावर फैक्टर का मान तो फाइंड कर ही ले रहे हैं इस वाले फार्मूले से P S C और V I S C cos phi S C से, ठीक। तो ये हो गया आप सभी का rotor rotor block rotor test. तो हो गया आपका open circuit test, block rotor test. उम्मीद करते हैं चीज़ें थोड़ा जल्दी जल्दी बताएँ हैं तो हो सके मैं भी आपको चीज़ें उतना नहीं समझ में आई हूँ, लेकिन थोड़ा मेरा ये पर्पज़ है कि आप सभी को चीज़ें जल्दी जल्दी बताएँ ताकि आप लोग का semester एग्जाम है और बहुत ज़्यादा हम बड़ा वीडियो कर देंगे तो आप लोग देखेंगे भी नहीं, बोरिंग भी होगा। तो इस वजह से हम जल्दी जल्दी शॉर्टकट में बताने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा ये उम्मीद रख रहे हैं कि चीज़ें आप पहले से भी पढ़े होंगे तो चीज़ें आप लोग कैच कर लेंगे, ठीक। बाकी फ्रेंड्स नहीं आएगा तो और एक चीज़ कहेंगे, अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो फ्रेंड्स अभी जो आपका नेक्स्ट semester में जो भी सब्जेक्ट आपको मिलेंगे उसमें किसी भी सब्जेक्ट से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम हो टेक्निकल इलेक्ट्रिकल से संबंधित, तो फ्रेंड्स आप लोग कमेंट करिएगा, टेलीग्राम में बताइएगा, उस उस पर हम वीडियो जरूर बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए इसी सीक्वेंस हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपको बता देने की कोशिश करते हैं। देखिए इसी टेस्ट के द्वारा आप लोग यहाँ से जेड नॉट वन की वैल्यू निकाल सकते हैं, एक्स नॉट वन की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक, इसी टेस्ट के द्वारा।
बाकी देखिए यहाँ पे हमने कुछ चीज़ें लिख रखी है पहले से ही। तो यहाँ पे हमने ये लिखा है this test will give full load copper loss of stator. तो ये तो हम बता ही दिए full load copper loss of rotor. तो जो फुल लोड कॉपर लॉस आएगा उसमें इंक्लूड रहेगा रोटर का फुल लोड कॉपर लॉस और स्टेटर का फुल लोड कॉपर लॉस। ठीक, आगे देखिए, since this test is carried out at reduced voltage 10 to 50% of the rated voltage, hence as such a reduced voltage the core loss is neglected. ठीक, तो ये समझा ही दिए थे ऊपर। आगे चलिए देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है। तो देखिए आगे आपका स्टार्टर वगैरह स्टार्ट हो जाएगा, तो ये अपने नेक्स्ट वाली वीडियो में बताएंगे। अभी आपका यूनिट, अ, फोर्थ भी बचा है, यूनिट फाइव भी बचा है, तो उसका भी वीडियो हम लाएंगे। तो मे भी शायद यूनिट फोर्थ में आप सभी के स्टार्टर दिया हो तो ज़रूर हम बताएंगे स्टार्टर। बाकी उसमें कॉगिंग है और क्राउलिंग है, ये सब सारी चीज़ें उसमें दी हुई है, तो अपने हम जो नेक्स्ट यूनिट का वीडियो आएगा उसमें ज़रूर सारी चीज़ें रहेगा। चलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस कर लेते हैं एक बार फटाफट आप सभी से। नॉलेज रहेगा तो आप लोग एग्जाम में कुछ भी लिख सकते हैं, क्योंकि आप लोग इंजीनियर हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। चलिए एक्चुअल कंडीशन में होता क्या है, the slip of the machine is normally two to five percent. जो आपका स्लिप होता है मशीन का normally two to five percent होता है। The frequency of the rotor under full load condition is one hertz to two point five hertz. तो आपका जो फ्रीक्वेंसी होता है अंडर रनिंग कंडीशन में होता है वन हर्ट्ज से लेकर के two point five पर, टू पॉइंट फाइव हर्ट्ज के बीच में। अगर परसेंटेज की बात कर लें तो स्लिप वेरी करता है अंडर रनिंग कंडीशन में one percent to two, sorry one percent to two point five percent, नहीं वन परसेंट टू पच्चीस परसेंट के बीच में। चलिए आगे बात कर लेते हैं under the block rotor conditions. Sorry friends, थोड़ा माफ़ करिएगा, थोड़ा दिमाग से स्लिप हो गया। ये आपका जो परसेंटेज हम बात करेंगे तो ये होगा वन परसेंट से लेकर के फाइव, सॉरी टू परसेंट से लेकर के ये फाइव परसेंट के बीच में आपका स्लिप वेरी करता है। ठीक, ये परसेंटेज में, बाकी ये इसका न्यूमेरिकल वैल्यू है one hertz to two point five hertz. Sorry माफ़ करिएगा, थोड़ा दिमाग से स्लिप हो गया, जल्दी बोल दिए। ठीक, चलिए आगे under the block rotor condition. तो ब्लॉक रोटर टेस्ट के कंडीशन, ब्लॉक रोटर टेस्ट जब हम करते हैं उस कंडीशन में क्या होगा, देखिए the slip of the machine will becomes unity. आपका जो मशीन का स्लिप्स होगा, स्लिप होगा वो यूनिटी हो जाएगा, जैसा कि हमने पीछे बताया था। And the rotor frequency will becomes equal to the stator frequency. तो जो आपका रोटर का फ्रीक्वेंसी होगा इस समय इक्वल हो जाएगा आप सभी के स्टेटर के फ्रीक्वेंसी से, क्योंकि रोटर स्थिर है तो जो फ्रीक्वेंसी होगा, जो फ्लक्स का, का फ्लक्स का फ्रीक्वेंसी होगा स्टेटर पर, इसी समय रोटर पर भी वही होगा, क्योंकि रोटर मूव नहीं कर रहा है, वही फ्लक्स इसमें भी लिंक करेगा सेम। ठीक, और देख लीजिए कुछ बातें हैं रिमार्क में, देखिए At normal operating condition the slip of the most of the induction motor is 2 to 5 percent and the resulting rotor frequency is in the range of 1 hertz to 2.5 hertz for the stator frequency of 50 hertz. ये चीज़ें हम बता चुके हैं, इसके ऊपर जो जो बात थी इसके ऊपर सेम वही चीज़ है। आगे देख लीजिए आप लोग फटाफट। तो आगे है, therefore the block rotor test should be perform at a reduced frequency becomes the rotor effective resistance and leakage reactance at the reduced frequency may dif- may differ considerably, considerably from their value at the rated frequency. In order to obtain accurate result, blocked rotor test is, यहाँ पे देखिए, block rotor test is perform at reduced, ठीक, वोल्टेज एंड रेटेड फ्रीक्वेंसी। और पॉइंट में यहाँ पे है normally the test is perform at 25% of the rated frequency. और if the motor rating is less than 20 kilowatt then the effect of frequency is negligible. तो ये आपका पॉइंट भी हो गया। तो, तो ठीक है फ्रेंड्स, लास्ट में बस यही कहेंगे, अगर आपको वीडियो फ्रेंड्स अच्छा लगा हो तो एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा कि कैसा वीडियो लगा, आपको चीज़ें समझ में आएगी कि नहीं आई, और जो भी हमारी कमियां हों उसको भी बताइएगा, और बाकी जो चीज़ें अच्छी लगी उसको भी बताइएगा। कमियां बताएंगे फ्रेंड्स तो आगे हमारी जो वीडियो आएगी उसमें हम इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप सपोर्ट करिएगा फ्रेंड्स, आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर करके, और फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स हमारे टेलीग्राम का ग्रुप है तो आप लोग ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपसे रिलेटेड बहुत सारी वीडियो भी आएंगे आगे भी। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज का वीडियो पूरा देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारी तरफ से।